तो स्टूडेंट्स स्वागत है आपका makeiteasy के इस प्लेटफॉर्म पे। तो बच्चों आज का जो सेशन है, आज के सेशन हम कोई आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा लेकिन हम क्वेश्चन कराने वाले नहीं हैं, क्योंकि आज का जो सेशन है ये क्वेश्चन ऑलरेडी करा चुके हैं और बच्चों के कुछ कमेंट्स आ रहे थे, बच्चों के बच्चे कह रहे थे कि सर ये इसका ये नहीं जो आपने बताया वो आंसर नहीं, दूसरा आंसर होना चाहिए, ठीक है। और इसी तरह का एक और क्वेश्चन भी था हमारे पास जिनमें बच्चों को बहुत डाउट हो रहा था, कन्फ्यूजन हो रहा था। तो चलिए आज देखते हैं क्या इसका एग्जैक्ट में आंसर होना चाहिए, क्या बच्चों की दिक्कतें हैं और किस तरह से उनको हम डील कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं और किस तरह से हमें क्या सही मायने में हमें क्या टिक करना चाहिए एग्जाम में, अगर एग्जाम के पास हमारे हमारे पास इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं बच्चों क्या है। एक क्वेश्चन तो ये था आपका जो कि बेल्ट ड्राइव का था, क्या था इसमें, the centrifugal tension in belts, clear है, ये आपका क्वेश्चन था। और मैंने क्या आंसर बताया आपको, मैंने आपको सी आंसर बताया था कि have no effect on the power transmitted, clear है। बच्चों का कहना है कि answer should be this, it decreases power transmission, clear है। ये बहुत सारे इन एग्जाम्स के अलावा, इन एग्जाम के, ये तो ए लेवल के एग्जाम्स हैं, इनके अलावा जेई लेवल के एग्जाम्स में भी बहुत सारी जगहों पे ये पूछे गए हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या इसका सही मायने में आंसर होना चाहिए। चलिए सबसे पहले मैं कुछ रेफरेंस दूंगा। देखिए मैं अपने हिसाब से नहीं बताऊंगा, मैं कुछ आपको कुछ क्रिस्टल क्लियर रेफरेंस देने वाला हूं इसमें, क्योंकि हमारे पास स्टैंडर्ड जो बुक्स होती है वहां से हमने लिए हैं कुछ, ठीक है। चलिए देखते हैं। सबसे पहला रेफरेंस है ये आपकी एस एस रतन सर की बुक है, एस एस रतन, ठीक है, एस एस रतन सर की बुक है, ठीक है। इसमें क्या है, सेंट्रीफ्यूगल इफेक्ट ऑन बेल्ट, इस तरह से ये दिया हुआ है, ठीक है। ये आपके लिए एक सैंपल दिखा रहा हूँ। इसके बाद जो एक्चुअल में हमें देखना है वो यहाँ पे दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है यहाँ पे, इसने क्लियर दिया हुआ है कि आपका क्या है, as T one is lesser than T, T one क्या है, विदाउट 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 कंसिडरिंग क्या है, सेंट्रीफ्यूगल, ठीक है। टी क्या है, टोटल टेंशन है, और टी वन क्या है, tension without considering centrifugal tension, ठीक है। तो T one is less than T, power transmitted is less when centrifugal force is taken into account. इसका मतलब है कि जो बच्चे बी आंसर बोल रहे थे इसके हिसाब से बी आंसर आपका सही है, क्लियर है कि क्या है आपका रिड्यूस होना चाहिए सेंट्रीफ्यूगल टेंशन, ठीक है। इसके बाद कुछ और बुक्स देखते हैं, ठीक है। अब आइए, ये है आपके आर एस खुरमी जो बुक है वहां से हमने लिया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने लिखा है, यहाँ पे देखिए इन्होंने टी टी वन निकाला है कि टोटल जो है टेंशन टाइट साइड में क्या है, T one plus T C centrifugal tension, ठीक है। वैसे टी टी टू निकाला है, यहाँ से इन्होंने पावर निकाली है, जो कि मेथड हमने फॉलो किया है, क्लियर है। यही मेथड हमने फॉलो किया है, ठीक है, यही मेथड हमने भी फॉलो किया है। और यहाँ से क्या है, क्योंकि टी सी से टी सी ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो इसलिए इन्होंने क्या है ये निकाला, और यही आपका क्या है होता है बिना उसको कंसिडर करे भी, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने एक लाइन लिखी है कि thus we see that centrifugal tension has no effect on the power transmitted. क्या लिखा है आप पढ़ सकते हैं ध्यान से, centrifugal tension has no effect on the power transmitted, clear है।
ठीक है बच्चों, तो मैं आपके लिए हाईलाइट भी कर देता हूँ, ठीक है, हाईलाइट कर देते हैं इसको कि क्या है, नो इफेक्ट। इसने बोला है कि नो इफेक्ट, क्लियर है, नो इफेक्ट, क्लियर है। चलिए क्या बोल दिया, centrifugal tension has no effect on the power transmitted, ठीक है। इसके हिसाब से क्या आंसर होना चाहिए भाई, इसके हिसाब से आपका जो आंसर है जो मैंने आपको बताया वो आंसर आपका क्या है, सही है, क्लियर है। तो क्या हो जाएगा आपका, सी आपका आंसर हो जाएगा जो कि मैं, क्लियर है। चलिए अब एक और बुक लेते हैं, ठीक है, ये पी एल बलानी, बहुत फेमस बुक है पी एल बलानी भी, ठीक है। इसमें इसने क्लियर लिखा है, क्या लिखा है देखिए ध्यान से कि within permissible limit of tension in the belt, within permissible limit, बात पे ध्यान रखना, within permissible limit of tension in the belt the centrifugal tension has no effect on power transmission. Clear है, आप क्लियरली पढ़ पा रहे होंगे मेरे हिसाब से, विजिबल है, ठीक है। क्या इन्होंने लिखा है कि नो इफेक्ट, क्या है, नो इफेक्ट यहां पे लिखा हुआ है, नो इफेक्ट, क्लियर है। लेकिन इन्होंने एक स्टार मार्क यहां पे आप कर सकते हैं कि इन्होंने ये भी लिखा है कि with in permissible limit, clear है। इसके बाद जो इन्होंने लिखा है आगे आप देखेंगे ध्यान से, ठीक है, आपको एक चीज और दिखेगी यहाँ पे इस बट, ये बट लग गया यहाँ पे, since the maximum tension is increased, obviously क्योंकि अगर क्या है सेंट्रीफ्यूगल टेंशन ऐड हो गई तो मैक्सिमम जो टेंशन थी वो इंक्रीज हो गई है, in effective, in effect the driving power और capacity of the belt reduced. इसका मतलब है कि ये क्या बोल रहा है कि क्योंकि मैक्सिमम टेंशन आपकी इंक्रीज हुई है तो जो ड्राइविंग पावर की कैपेसिटी है, कैपेसिटी का क्या मतलब है कि जो मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट कर सकता है ये, ठीक, मैक्सिमम पावर जो ट्रांसमिट कर सकता है वो आपकी क्या होगी, वो रिड्यूस होगी, मैक्सिमम पावर आपकी रिड्यूस होगी, क्लियर, अगर आप सेंट्रीफ्यूगल टेंशन क्या है आप यहाँ पे कंसीडर करते हैं, क्लियर है। डेफिनेटली ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन ये जो इसने लिखा है has no effect on power transmitted within the permissible, clear है। अब मुद्दा है किसको सही माने भाई, इसके हिसाब से तो यहाँ पे इसके हिसाब से सी आंसर सही है, इसके हिसाब से बी आंसर सही है। अब क्या आंसर होना चाहिए भाई इसका, ठीक है। ये स्टैंडर्ड्स बुक्स हैं आपकी, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये डेफिनेटली बिल्कुल सही है, ये जो पॉइंट इसने लिखा है कि बिल्कुल सही लिखा है कि जो मैक्सिमम जो पावर ट्रांसमिशन की जो कैपेसिटी का मतलब है कि मैक्सिमम पावर जो ट्रांसमिट कर सकता है कि वो हमेशा क्या है सेंट्रीफ्यूगल टेंशन पे डिपेंड करती है। कैसे डिपेंड करती है कि फॉर पी मैक्सिमम के लिए आपका क्या होता है बच्चों, कंडीशन होती है कि जो टेंशन है टोटल टेंशन वो क्या होनी चाहिए, थ्री टाइम्स होनी चाहिए सेंट्रीफ्यूगल टेंशन, क्लियर है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगा आपके साथ, वो ये है कि जब भी हम बात करते हैं इस तरह की तो होता क्या है, देखिए ध्यान से देखिएगा कि सेंट्रीफ्यूगल टेंशन आपकी क्या होती है, एम।
M V square आपकी सेंट्रीफ्यूगल टेंशन होती है। क्लियर है? अब जब ये बात है कि सेंट्रीफ्यूगल टेंशन आपकी एम we square है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वेलोसिटी जितनी हाई होगी, वेलोसिटी क्या है भाई? वेलोसिटी मतलब कि जो बेल्ट की वेलोसिटी ऑफ बेल्ट, बेल्ट की जो लीनियर वेलोसिटी, जिस वेलोसिटी से बेल्ट आपकी घूम रही है, ठीक है, अगर इस तरह से आपका सिस्टम है, ठीक है, ये छोटा सा ये है पुली, ठीक है, अगर velocity of belt this one, ठीक है, जो घूम रही, तो बेल्ट के अगर वेलोसिटी हाई है at very high velocity, high velocity पे क्या होगा आपका, डेफिनेटली टीसी जो है हाई होगा, और टीसी हाई का मतलब है कि ये क्या होगा, सिग्निफिकेंट होगा, सिग्निफिकेंट मतलब कि ये आपका डोमिनेट करेगा, मतलब इसका जो, इसका जो इफेक्ट होगा वो आपका सिग्निफिकेंट इफेक्ट होगा। क्लियर है? अगर आपकी क्या है वेलोसिटी हाई है उस केस में सिग्निफिकेंट इफेक्ट होगा, लेकिन अगर वेलोसिटी लो है तो क्या होगा उस केस में, टीसी जो है लगभग आपका जो सेंट्रीफ्यूगल टेंशन है वो लगभग नेग्लिजिबल होगा। इसलिए हम कह सकते हैं कि कोई इफेक्ट इसका नहीं। वही इसने लिखा है कि within permissible limit of tension in the belt the centrifugal tension has no effect on power transfer. Clear है? डेफिनेटली हाई स्पीड पे ये क्या करेगा, क्या करेगा, इसको इफेक्ट करेगा। क्लियर है? अब बात आती है कि भाई हमारे पास तरह तरह के आंसर हमें मिल चुके हैं सारे, ठीक है। अब एक्चुअल में हमें क्या आंसर टिक करना है एग्जाम में, मुद्दा ये है, ठीक। अलग अलग बुक्स में अलग अलग हमें दिया गया है। खुरमी ने तो बिल्कुल क्लियर लिखा है, यहाँ पे क्या लिखा है खुरमी ने, तो हमने बोला है कि centrifugal tension has no effect on the power transmitted, ठीक है। अब देखते हैं इसका सही आंसर क्या होना चाहिए। देखिए बच्चों, अगर, अगर आप प्रीवियस ईयर की बुक्स देखेंगे जेई लेवल की सारी, ठीक है, जेई लेवल के जितने भी क्वेश्चन हैं, चाहे हो देखिए, चाहे हो जेई लेवल के जितने भी, चाहे स्टेट जेई हो, चाहे आपके क्या है स्टेट जेई हो, चाहे आपके सेंटर का जेई हो, ठीक है, उसमें हर किसी में, क्योंकि डिप्लोमा लेवल पे आपकी खुरमी आपकी जो बुक है वो फॉलो की जाती है। अगर आप देखेंगे SSC JE का, अगर आप मेंस का पेपर उठा के देखेंगे तो थ्योरी मशीन के बहुत सारे क्वेश्चन डायरेक्ट आपको पिकअप हुए मिलेंगे वहाँ से। क्लियर है? ठीक। तो जे डिप्लोमा लेवल पे आपकी जो है आर एस खुरमी आपकी रिकमेंड, मतलब ये मेनली चलती है, इसको क्या किया जाता है, इसको फॉलो किया जाता है। इसलिए जब भी ये लोग आंसर जो भी क्वेश्चन बनाते हैं तो ये लोग क्या करते हैं, ये इस तरह की जो बुक्स है जैसे आर एस खुरमी, तो ये बुक आप ये लोग फॉलो करते हैं, इसी के हिसाब से ये लोग आंसर देते हैं। क्लियर है? तो वहाँ पे जो लिखा है वहाँ पे आपका सी आंसर लिखा है। तो इसका मतलब अगर आप जेई का एग्जाम दे रहे हैं और जेई टाइप के जो ऐसे कोई एग्जाम्स हैं, हालांकि जेई के नहीं है लेकिन उससे हायर ए मतलब ए लेवल के हैं या मैनेजमेंट ट्रेनिंग के हैं, जैसे पीएसयूज होता है, वाईजैग होता है, कोल इंडिया में जो अलग से अगर अपना एग्जाम कराते हैं, उनमें क्या है आपको, उनमें आपको ये देखना है कि जिन इस, इस तरह के जो एग्जाम है जिनमें आपके पास जेई या डिप्लोमा लेवल के क्वेश्चन, मतलब बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन आते हैं, वहाँ आप इस सी आंसर को टिक करेंगे। क्लियर है? जैसे वाईजैग मैनेजमेंट ट्रेनिंग हो गया, ठीक है, मतलब पीएसयू जेई।
ठीक है। इसके अलावा कहाँ करेंगे आप, आईएसआरओ टेक्निकल असिस्टेंट में करेंगे, ध्यान रखना टेक्निकल असिस्टेंट में, क्लियर है, आई टेक्निकल असिस्टेंट। ये जो सारे एग्जाम या एम, ये आपका वाईजेक एम टी, ये सारा पीएसयू में आ गया, ठीक है। इसमें कोल, कोल इंडिया का एम टी भी आएगा, ठीक है। ये सारे जो एग्जाम है वो एग्जाम जो है डिप्लोमा लेवल की बुक्स ज़्यादातर फॉलो करते हैं, इसलिए आपको have no effect on the power transmit, clear है, ठीक। लेकिन अगर आपको बात आती है इस ऑप्शन की, ये ऑप्शन आपको कहाँ फॉलो करना है, तो बेटा ये ऑप्शन आपको किस तरह के, जैसे गेट के एग्जाम हो गए, गेट हो गया, पीएससी हो गया, ठीक है, और आईएसआरओ क्या है, आईएसआरओ इंजीनियर वाला जो एग्जाम, इंजीनियर या साइंटिस्ट, ठीक है, आईएसआरओ इंजीनियर या साइंटिस्ट। यहाँ पे एक बात ध्यान रखना कि आईएसआरओ इंजीनियर या साइंटिस्ट में आप बी ऑप्शन फॉलो करोगे, लेकिन वहीं आईएसआरओ में टेक्निकल असिस्टेंट आप सी आंसर फॉलो करोगे, क्योंकि ये जो डिप्लोमा लेवल का एग्जाम होता है, डिप्लोमा लेवल पे आपके पास क्या है, दिस आपको ये आंसर आपको फॉलो करना है, this answer you have to tick, clear है। हाँ, अगर मैं बोलूँ कि एक्चुअल में है क्या, एक्चुअल में बिल्कुल इफेक्ट करता है, लेकिन क्योंकि लो वेलोसिटी पे उसका जो इफेक्ट होता है उतना सिग्निफिकेंट नहीं होता है, इसलिए हम ये मान के चलते हैं कि have no effect on the power transmission. वहीं अगर वो लिखता कि मैक्सिमम पावर ट्रांसमिशन पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, definitely that will be decreased, clear है। मैक्सिमम पावर ट्रांसमिशन आपका डिक्रीज होगा, लेकिन सिंपली उसने पूछा है कि सेंट्रीफ्यूगल टेंशन इन बेल्ट क्या है, पावर ट्रांसमिशन को इंक्रीज डिक्रीज जो भी करेगा, तो उसके लिए आपका इस तरह के एग्जाम्स में ये आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे डिप्लोमा लेवल की बुक्स आपकी फॉलो, क्लियर है। तो ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से आपका क्लियर हो गया होगा, क्लियर। अब बात चलते हैं, बिल्कुल एक्चुअली अगर हम देखें तो बिल्कुल ये आंसर सही होना चाहिए, लेकिन हम क्या है, हम ए जे के जो हमारे एग्जाम्स होते हैं जिनकी हम तैयारी कराते हैं, हम उन्हीं के हिसाब से देखते हैं, ठीक है, क्योंकि उनकी जो आंसर कीज होती है वहाँ यही आपका फॉलो होता है, क्लियर। अब बात आती है एक और क्वेश्चन आपके पास, को भी डिस्कस कर लेते हैं। ये स्टैटिक फ्लूइड कैन हैव, ठीक है, ये static fluid can have non zero normal and shear stress, ये सारा था, ठीक है। बच्चों को क्या दिक्कत हो रही थी, निगेटिव और पॉजिटिव में, कि नॉर्मल स्ट्रेस जो है आपका, ये नॉर्मल स्ट्रेस जो है आपका, ये नेगेटिव या पॉजिटिव। हमने कहा कि दिस शुड बी नेगेटिव, बच्चों ने कहा कि दिस शुड बी पॉजिटिव। क्या है भाई इसका, इसके लिए मैं कुछ रेफरेंस आपके लिए लाया हूँ, बढ़िया से रेफरेंस है, बढ़िया स्टैंडर्ड बुक्स है। ये आपकी फ्रैंक एम व्हाइट की बुक है, ठीक है, फ्रैंक एम व्हाइट सर है, उनकी बुक है। इसमें इन्होंने दे, क्या दिया है, सबसे पहली बात आप ध्यान से देखिएगा क्या दिया है इन्होंने, ठीक है। इन्होंने दिया है the normal stress on any plane through a fluid element at rest is a point property called fluid pressure P1 taken positive.
for compression by common convention. यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है, इन्होंने ये बात तो मानी है कि भाई कंप्रेशन हो रहा है, ठीक है, मतलब जो नॉर्मल स्ट्रेस है that is compressive in nature, clear है। नॉर्मल स्ट्रेस क्या है, कंप्रेसिव इन नेचर, नेचर में क्या है, कंप्रेसिव, लेकिन उन्होंने बोला कि इसको पॉजिटिव लेंगे बाय कॉमन कन्वेंशन। अब इनका कौन से कॉमन कन्वेंशन है, क्योंकि हमने जितने भी हमारे कन्वेंशन रहे हैं, जितने भी हमने पढ़े हैं, ठीक है, हम क्या करते हैं कि भाई कोई बार है, मैंने कहा ये बार है आपकी, ठीक है, और इस पे क्या लग रहा है, अगर इस डायरेक्शन में लग रहा है लोड, तो ये क्या हो रहा है, जो स्ट्रेस आएगा, नॉर्मल स्ट्रेस क्या होगा, सिग्मा एन, जो नॉर्मल स्ट्रेस आएगा दैट विल बी पॉजिटिव, क्योंकि टेंसाइल इन नेचर है, ठीक है। लेकिन वहीं अगर ये क्या है, सेम इस पे क्या है आपका जो है इस डायरेक्शन में लोड लग रहा है, तो हम क्या बोलते हैं, जो नॉर्मल स्ट्रेस है वो नेगेटिव आएगा, that will be compressive in nature, ठीक है। ये क्या है, टेंसाइल, टेंसाइल के लिए हम ये लिखते हैं, पॉजिटिव लिखते हैं, और कंप्रेसिव के लिए हम क्या लिखते हैं बच्चों, कंप्रेसिव के लिए हम क्या लिखते हैं, नेगेटिव लिखते हैं। अगर इसने कहा है कि ये कंप्रेशन है, ठीक है, उस हिसाब से क्या है, बिल्कुल नेगेटिव हम यूज करते हैं नेगेटिव को, तो नेगेटिव होना चाहिए, ठीक। कंप्रेशन उन्होंने माना है, लेकिन उन्होंने बोला कि positive, taken positive for, uh, compression by common convention, ठीक है। लेकिन हम लोग जो कन्वेंशन यही करते हैं भाई, टेंसाइल को पॉजिटिव, कंप्रेशन को नेगेटिव। अगर कंप्रेशन नेगेटिव है तो इसका मतलब इसके लिए क्या है, आपका नेगेटिव आना चाहिए नॉर्मल स्ट्रेस। इसके हिसाब से आपका जो आंसर आना चाहिए वो क्या आना चाहिए, नेगेटिव नहीं, ठीक है। इस हिसाब से जो है इन्होंने जो यहाँ पे बात कही है, ठीक है, इसके हिसाब से तो पॉजिटिव आना चाहिए, जो इन्होंने यहाँ पे लिखा है इसके हिसाब से पॉजिटिव आना चाहिए। लेकिन अगर यहाँ पे कंप्रेशन को हम देखें तो हम क्या कन्वेंशन फॉलो करते हैं कि कंप्रेशन को नेगेटिव लेते हैं, तो ये क्या आएगा आपका नेगेटिव आ जाएगा, क्लियर है। अब दूसरी बुक देखते हैं, ये है सिंजेल एंड सिम्बाला सर की बुक है, ठीक है, बहुत ही रिनाउंड ऑथर है, फ्रैंक वाइट भी बहुत ही रिनाउंड ऑथर है, बहुत ही ज़बरदस्त, ठीक है, सिंजेल एंड सिम्बाला। यहाँ पे ये है, देखिए पेज नंबर है 927 आपका पेज नंबर है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने कुछ बातें की है, ये देखिए ये दो चीज़ें इन्होंने लिखी है, इसको हम डिटेल में देखते हैं क्या था। ये है, ठीक है, एक तो नॉर्मल स्ट्रेस ये था, एक था ये, ठीक है, ये तो नॉर्मल स्ट्रेस की डेफिनेशन दी। यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, this is the pressure stress, ठीक है, मतलब प्रेशर के कारण जो स्ट्रेस लग रहा है। क्या लिख रहा है, in a fluid at rest, भाई फ्लूइड क्या है, एट रेस्ट पे है, all stresses are normal stresses, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, and all stresses act, act inward on the surface, clear है, at a fixed point the three normal stress are equal, ठीक है, and the magnitude of these equal normal stresses called pressure, ठीक है। Thus in static fluid, in static fluid sigma x sigma y sigma z equal to minus of P. Important जो बात है वो यहाँ पे क्या है, this is the minus of P, clear है। मतलब इसने क्या लिया है कि जो नॉर्मल स्ट्रेस है उसको क्या लिया है, माइनस पी लिया है, क्लियर है। मतलब नॉर्मल स्ट्रेस जो आपका है दैट इज माइनस का मतलब है कि वो क्या है, कंप्रेसिव। हम जानते हैं कंप्रेसिव तो फ्रैंक एम वाइट सर ने भी लिखा था वहां पे, तो कंप्रेसिव को हमने क्या है यहाँ पे माइनस लिया, क्लियर है।
क्लियर हो गई इतनी बात, ठीक है। अब तीसरा हम देखते हैं, ये है फ्लूइड मैकेनिक्स एनपीटीएल से लिया गया है, ठीक है, एनपीटीएल से, मतलब एक्चुअली ये जो है एस के सोम सर की बुक है, ठीक है, तो मेरे को ऑनलाइन जैसे मिली मैंने वहाँ से निकाला है। एस के सोम सर की बुक है जो कि आईआईटी खड़गपुर में प्रोफेसर है, आईआईटी खड़गपुर, ठीक, आईआईटी खड़गपुर, ठीक है, आईआईटी खड़गपुर में प्रोफेसर है, बहुत ही नामी प्रोफेसर है। चलिए देखते हैं इन्होंने क्या दिया है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे कुछ लाइन्स इन्होंने लिखी है, state of stress element at rest, at rest की बात कर रहा है, यहाँ पे लिख रहा है since a fluid element at rest can develop neither shear stress nor tensile stress, neither shear stress nor tensile stress, clear? The normal stress acting on different faces are compressive. क्या है? कंप्रेसिव इन नेचर है। भाई कंप्रेसिव तो सबने ही बोला है कि कंप्रेसिव नेचर का है, ये तो सबने ही बोला है, ठीक है। अब कंप्रेसिव नेचर बोला इन्होंने, ठीक है। आगे हम देखते हैं इन्होंने क्या कंक्लूजन्स में दिया है आगे, ठीक है। आगे इन्होंने दिया है कि the state of normal stress at any point in a fluid element at rest, at rest is same and directed towards the point from all direction. These stresses are denoted by scalar quantity P. अब ये बोलेंगे कि भाई P जो प्रेशर है ये स्केलर क्वांटिटी कैसे? बेटा प्रेशर स्केलर क्वांटिटी ऐसे हुई क्योंकि प्रेशर कभी भी डायरेक्शन चेंज नहीं करता है। प्रेशर क्या है? प्रेशर की खासियत होती है, क्या होती है? दिस इज क्या है? Perpendicular to the surface, surface के परपेंडिकुलर होता है, ठीक, और इसके अलावा कंप्रेसिव इन नेचर, ठीक है, नेचर में कंप्रेसिव, क्योंकि ये परपेंडिकुलर टू द सरफेस होता है, this is perpendicular to the surface, का मतलब है आपका प्रेशर कभी भी डायरेक्शन चेंज नहीं करेगा। मतलब डायरेक्शन किसके सेंस में? ये हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर ही रहेगा। ऐसा नहीं कि कभी सरफेस के 45 डिग्री पे हो गया, कभी कुछ नहीं, ये हमेशा सरफेस पे परपेंडिकुलर ही रहता है, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं? स्केलर क्वांटिटी। मतलब कहीं पे लग रहा है, मैंने कहा इस कोई सरफेस है प्रेशर लग रहा है, इसका मतलब है कि हमें उसकी मैग्नीट्यूड की जरूरत है, हमें डायरेक्शन की उसकी जरूरत नहीं है। हमें पता है डायरेक्शन होने वाली है, इसके परपेंडिकुलर होने वाली है। क्लियर है? इसलिए इसने बोला कि पी जो है स्केलर क्वांटिटी, अगर स्केलर क्वांटिटी है तो आप जानते हैं स्केलर के लिए हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड की जरूरत होती है, साइन की जरूरत नहीं होती। इसलिए पी को, पी के साथ प्रेशर जब भी हम यूज करते हैं तो हम साइन यूज नहीं करते, ठीक है। वो अलग बात है कि मैनोमीटर में नीचे जाने पे ऊपर जाने पे प्लस रोजेस माइनस रोजेस वो अलग है, वो इसलिए है कि मैग्नीट्यूड नीचे जाने पे बढ़ता है, ऊपर जाने पे घटता है फ्लूइड में, ठीक है, इनकम्प्रेसिबल, ठीक है, वो अलग चीज़ है, ठीक है। लेकिन जब हम प्रेशर बोलते हैं, हम 10 मेगा पास्कल का प्रेशर है तो हमें पता है कि इसकी डायरेक्शन हमें लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, क्लियर है, इसलिए सिर्फ मैग्नीट्यूड लिखा जाता है। तो आगे क्या लिख रहा है? Scalar quantity P, these stresses are denoted by scalar quantity P defined as the hydrostatic और थर्मोडायनेमिक प्रेशर, ठीक है, using plus sign for tensile stress.
अगर मतलब ये बोल रहा है कि अगर मैं साइन कन्वेंशन जो यूज कर रहे हैं, ये बोल रहे हैं कि टेंसाइल स्ट्रेस के लिए अगर मैं प्लस साइन यूज करूं तो जो अबव इक्वेशन जो इसने इनके लिए इक्वेशन निकाली थी, ठीक है, can be written in terms of pressure as, ये इन्होंने यहाँ पे निकाला है, तो आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पे बच्चों कि this is sigma x sigma y sigma z equal to minus P, जो मैंने सिम्बाला में भी, सेंजल एंड सिम्बाला बुक में भी मैंने आपको दिखाया था, क्योंकि प्रेशर के लिए हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड की जरूरत होती है, हम डायरेक्शन नहीं देखते हैं, तो क्योंकि डायरेक्शन हमेशा परपेंडिकुलर टू द सरफेस होती है, स्केलर क्वांटिटी, तो पी के लिए हमें क्या है, सिर्फ मैग्नीट्यूड की आवश्यकता है। अगर सिर्फ हमें मैग्नीट्यूड की आवश्यकता है तो ऑब्वियसली अगर मैंने कहा कि पी की वैल्यू 10 मेगा पास्कल है, इतना मेगा पास्कल का प्रेशर लग रहा है, तो क्या उसमें जो है आपका जो है सिग्मा एन है, नॉर्मल स्ट्रेस जो है वो कितना आएगा, माइनस ऑफ टेन के बराबर आएगा। इसका मतलब अगर माइनस आ रहा है और माइनस को हम कन्वेंशन क्या लेते हैं, माइनस को हम क्या लेते हैं बेटा, माइनस का मतलब है कंप्रेसिव, ये तो बोलते हैं माइनस का मतलब क्या बोलते हैं भाई, माइनस का मतलब क्या बोलते हैं, कंप्रेसिव। अगर स्ट्रेस अगर नेगेटिव में है तो हम बोलते हैं compressive stress is compressive in nature, वही यहाँ पे इन्होंने माइनस दिया है, ठीक है। इसका मतलब है कि क्या है आपका, अगर आप देखेंगे कि सबसे आपको एक चीज़ कंक्लूजन मिल रहा है, आपका क्या है, क्या कंक्लूजन मिल रहा है, जो स्ट्रेस है सिग्मा एन नॉर्मल जो स्ट्रेस है आपका, ये तय हो गया कि कंप्रेसिव इन नेचर, ठीक है, कंप्रेसिव इन नेचर है, ठीक है। और साथ में इंपॉर्टेंट बात यह है कि मेरे according, according to me and according to these some authors क्या है दिस, क्योंकि हम क्या है कंप्रेसिव जो स्ट्रेस होता है उसको हम नेगेटिव साइन से शो करते हैं और टेंसाइल स्ट्रेस को पॉजिटिव साइन से शो करते हैं। It should be, the answer should be this one B, जो मैंने आपको बताया था नेगेटिव नॉर्मल स्ट्रेस, क्लियर, ठीक है। मेरे हिसाब से ये हो, अगर आप पॉजिटिव नॉर्मल स्ट्रेस कहते हैं तो मुझे, मेरे पास इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं पॉजिटिव की, क्यों? क्योंकि अगर कंप्रेसिव नेचर का है स्ट्रेस, ये तो सबने माना है, फ्रैंक एम वाइट ने भी माना है, ठीक। अब साइन कन्वेंशन हम जो फॉलो करते हो हमें पता है क्या करते हैं, टेंसाइल को हम पॉजिटिव लेते हैं, टेंसाइल स्ट्रेस को, और कंप्रेसिव स्ट्रेस को नेगेटिव लेते हैं। अगर ऐसा है तो ये कंप्रेसिव स्ट्रेस है, दिस शुड बी क्या है, नेगेटिव होना चाहिए, क्लियर है। अब कुछ बच्चे कमेंट में क्या लिख रहे थे, क्योंकि ये सरफेस के परपेंडिकुलर लगता है इसलिए ये पॉजिटिव होना चाहिए। बेटा सरफेस के परपेंडिकुलर लगने से पॉजिटिव नहीं होता वो, सरफेस के परपेंडिकुलर अगर लग रहा है तो वो नॉर्मल स्ट्रेस है, क्लियर है भाई। दो तरह के स्ट्रेस आप जानते हैं, एक होता है नॉर्मल, एक होता है शियर, ठीक है। अगर सरफेस के, अगर सरफेस के परपेंडिकुलर लग रहा है ऐसे, ठीक, तो ये क्या हो गया, नॉर्मल हो गया सिग्मा एन, ठीक है, ये ऐसा लग रहा है, ये भी हो गया सिग्मा एन। ऑब्वियसली ये टेंसाइल इन नेचर है तो ये पॉजिटिव आएगा, ये कंप्रेसिव इन नेचर है तो ये क्या आएगा, नेगेटिव, क्लियर है, ये बात होता है। तो ये अगर परपेंडिकुलर टू द सरफेस है, ये सरफेस है इसके परपेंडिकुलर ये लग रहा है 90 डिग्री पे, अगर परपेंडिकुलर टू द सरफेस है तो नॉर्मल स्ट्रेस कहते हैं, उसका पॉजिटिव नेगेटिव से कोई रिलेशन नहीं, क्लियर है। जो लोग ये कह रहे थे कि परपेंडिकुलर टू द सरफेस लगता है इसलिए वो पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव नेगेटिव से कोई रिलेशन नहीं है, हाँ वो नॉर्मल स्ट्रेस होगा। अगर स्ट्रेस आपके क्या है, अगर स्ट्रेस आपका पैरेलल टू द सरफेस लग रहा है, ये टेंजेंशियल टू द सरफेस या पैरेलल टू द सरफेस बोले या टेंजेंशियल टू द सरफेस, उसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, उसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं बताइए, उसको हम बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं शियर स्ट्रेस, हम टाउ से डिनोट। क्लियर? ये क्या है आपके, ये आपके पहले वाले क्या थे, these are normal stress, normal stress, clear? ऐसा ही करते हैं भाई, नॉर्मल स्ट्रेस, ये शियर स्ट्रेस है, तो इसका मतलब है कि अगर क्या है, stress is perpendicular to the surface, that is normal, normal stress है तो उसका क्या है, पॉजिटिव नेगेटिव से कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है। पॉजिटिव नेगेटिव से क्या रिलेशन है, अगर कंप्रेसिव होगा तो नेगेटिव होगा, टेंसाइल होगा तो पॉजिटिव होगा, जो हम सोम में भी देखते हैं। क्लियर है, ठीक है। ये है आपका पॉजिटिव नेगेटिव का हिसाब। अगर आप लोग बोल रहे हैं फ्रैंक वाइट में उसको पॉजिटिव कंप्रेसिव उन्होंने भी माना है, लेकिन उसको पॉजिटिव लिया है, तो मेरे पास इसका कोई भी एक्सप्लेनेशन नहीं है। अगर आपके पास एक्सप्लेनेशन है तो बताइएगा जरूर कि पॉजिटिव के लिए क्या एक्सप्लेनेशन आपके पास है। मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो बिल्कुल नेगेटिव होना चाहिए। आपको डेफिनेटली अलग-अलग बुक्स और अलग-अलग साइट्स पे अलग-अलग मिल सकता है, ठीक है। मैंने ये देखा है कि जो इंस्टीट्यूट गेट की स्पेशली तैयारी कराते हैं उनमें से अलग-अलग इंस्टीट्यूट के एक ने पॉजिटिव दिया था, एक ने नेगेटिव दिया था। क्लियर? तो अलग-अलग आंसर है। मेरे हिसाब से इसका आंसर सी होना चाहिए, बी होना चाहिए, नेगेटिव, क्योंकि मेरे पास इसका एक्सप्लेनेशन है। क्यों? क्योंकि जो नॉर्मल स्ट्रेस है that is compressive in nature, ठीक है, तो इसको कंप्रेसिव जो स्ट्रेस है उसको हम नेगेटिव लेते हैं। वैसे भी आपने दो बुक में सिंगल सिम्बाला और उसमें देखा होगा एस के सोम सर की बुक में sigma X equal to sigma Y equal to sigma Z equal to जो कि सिग्मा एन है, और वो क्या है माइनस ऑफ क्लियर, क्योंकि पी स्केलर क्वांटिटी है तो पी का सर मैग्नीट्यूड यहाँ पे लगेगा। अगर मैं बोलूँ प्रेशर दस मेगा पास्कल है की वैल्यू माइनस टेन आ जाएगी, तो मतलब कंप्रेसिव इन नेचर यहाँ से भी हमें दिख रहा है क्लियर, ठीक है। तो मेरे हिसाब से इसका सी आंसर, बी आंसर होना चाहिए बच्चों। अगर आपको इसका सी आंसर लगता है तो आप देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन पर मैं, मैंने ये नहीं कहूँगा कि आप, आपकी मर्जी है, आप अपने विवेक से इसका आंसर लगा सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से इसका ये आंसर होना चाहिए क्योंकि इसके लिए मेरे पास कोई भी एक्सप्लेनेशन। क्लियर है। चलिए दोनों क्वेश्चन मैंने आपको क्लियर कर दिया, ठीक है। बेल्ट ड्राइव का भी क्लियर कर दिया मैंने। बेल्ट ड्राइव में क्या है, बेल्ट ड्राइव में मैंने बता दिया। हाँ ऑप्शन ये जो बेल्ट ड्राइव में ध्यान रखना ये बिल्कुल सही है, ये ज़्यादा सही है वैसे, लेकिन इस तरह के जो हमारे एग्जाम्स होते हैं जो जेई डिप्लोमा लेवल के होते हैं या जिनमें डिप्लोमा या ए लेवल के लेकिन उनमें डिप्लोमा टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे जेई में पूछे जाते हैं सिमिलर क्वेश्चन जिनमें पूछे जाते हैं, उनमें आपको, आपको यही आंसर टिक करना है कि no effect on the power transmit. Yes का इफेक्ट होगा, लेकिन लो कम स्पीड पे उसका बहुत नेग्लिजिबल इफेक्ट होगा। जैसे स्पीड बहुत हाई होगी तब ये इसका इफेक्ट आपका डोमिनेट करेगा। क्लियर है? मतलब इसका इफेक्ट जो है आपको कंसिडरेबल दिखेगा। क्लियर है? तो ये इसका था और उसका मैंने बता दिया, इसमें मैंने बता दिया किन किन को बी लगाना है, किसको सी लगाना है। लेकिन इस वाले में जो है इस क्वेश्चन में मेरा आंसर बी ही है अभी भी, ठीक है। अगर आपके पास इसका कोई, कोई अगर आपके पास इसका कोई एक्सप्लेनेशन है तो आप मुझे बता सकते हैं। बिल्कुल कंप्रेसिव नेचर सबने माना है और कंप्रेसिव को हम माइनस लेते हैं, निगेटिव लेते हैं, इसका मतलब answer B should be the correct answer for this question. बाकी आपकी मर्जी है, आप क्या एग्जाम में टिक लगाते हैं वो आपकी मर्जी है। मैंने कुछ प्रूफ्स आपको बहुत ही रेफरेंस जो आपको दिए हैं, बहुत ही, अ, बहुत ही रिनॉइंड जो ऑथर्स है, एस के सोम सर जो कि आईआईटी खड़गपुर में प्रोफेसर है, उनके साथ में सिंजल सिम्बाला सर है और फ्रैंकम वाइट, उनका मैंने दिया, लेकिन फ्रैंकम वाइट ने जो पॉजिटिव लिया है तो वो मुझे समझ नहीं आया कि वो किस हिसाब से पॉजिटिव लिया, कंप्रेसिव उन्होंने, ठीक है। चलिए बच्चों, अगर आपको सेशन पसंद आया तो सेशन को लाइक करें। हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट लगता है कि डेफिनेटली ठीक है आप लिखिए, या आप हमें टेलीग्राम चैनल पे स्पेशली आप अलग से लिख सकते हैं, ठीक है। हम कोशिश करते हैं कि हम जो ए जे की जो एग्जाम्स है उनके हिसाब से क्या आपका सूटेबल आंसर होना चाहिए। दूसरी बात, अगर आप ये सोचेंगे कि सर इस तरह की जो क्वेश्चन है, इस तरह के हमारे आंसर ये होना चाहिए, आपका ये है, तो बेटा देखिए ये जो क्वेश्चन हम कराते हैं इस डाउट सेशन, इसका नाम ही डाउट सेशन है, जहाँ पे ऐसे क्वेश्चन ज़्यादातर मेजोरिटी ऑफ क्वेश्चन हम ऐसे ही कराते हैं जो आपको अलग-अलग जगहों पे जिनके आंसर अलग-अलग मिले। क्लियर? चाहे अलग-अलग साइट्स आप चेक करें, अलग-अलग बुक्स चेक करें, प्रीवियस ईयर बुक्स चेक करें, उन पे सब में आप जिनमें आपको अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग आंसर मिलते हैं, मेजोरिटी ऑफ इन्हीं तरह के क्वेश्चन को हम यहाँ पे करते हैं ताकि आपका जो कन्फ्यूजन है वो दूर हो। और उसके लिए हम क्या करते हैं, हम कुछ, कुछ कंक्रीट एक एविडेंस या कंक्रीट कुछ एक्सप्लेनेशन देते हैं ताकि बच्चा समझ जाए कि हाँ दिस एक्सप्लेनेशन आपका फिट बैठ रहा है, तो इसलिए आपका ये आंसर हमारे अकॉर्डिंग होना चाहिए। क्लियर है? चलिए, thank you so much for watching this video. चलिए।